डीन एम्ब्रोज वापस आ जाओ, Jon Moxley को लौट जाना चाहिए। Jon Moxley के साथ काफी गलत हुआ। हाल फिलहाल में दोस्तों डीन एम्ब्रोज के साथ कुछ ऐसा हुआ है कि अब फैंस कह रहे हैं कि WWE के अंदर Jon Moxley को लौट जाना चाहिए। दरअसल दोस्तों हाल फिलहाल में जो एईडब्ल्यू वाले ना अपना guys last premium live event रखे थे जो कि आज हुआ है। इसके अंदर दोस्तों हम लोगों को एक से बढ़कर एक मैच देखने को मिले, लेकिन जिस मैच के चलते फैंस गुस्सा हुए हैं वो है Jon Moxley का मैच। दरअसल दोस्तों Jon Moxley का जो मैच था वो था गाइज एक तरीके से तीन चैंपियनशिप्स के लिए। मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि एनजेपीडब्ल्यू की एक चैंपियनशिप, एक चैंपियनशिप आरओएच की और एक चैंपियनशिप दोस्तों यानी कि कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप जो थे एईडब्ल्यू वाले लॉन्च करने वाले थे, और तीनों चैंपियनशिप दोस्तों वैकेंट थी, तो कोई एक बंदा ट्रिपल क्राउन चैंपियन होता। लेकिन गाइज इसका फिनाले जो था वो दो भाइयों दो दोस्तों के बीच में था, जहां एडी किंगस्टन फेस कर रहे थे हमारे lunatic fringe the death rider Dean Ambrose एके Jon Moxley को। मैच के अंदर दोस्तों होता क्या है कि शुरुआत में Jon Moxley काफी अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं, लेकिन एंड में दोस्तों उन्हें बैकफिस्ट लगता है और गाइज उनका क्लीन पिनफॉल ले लिया जाता है। ये चीज दोस्तों फैंस को काफी गुस्सा आ रही है क्योंकि एडी किंगस्टन दोस्तों बिल्कुल भी Jon Moxley के लेवल के नहीं है। Jon Moxley वो बंदा है जिसने एईडब्ल्यू को बैड टाइम्स पर जीवंत रखा और गाइज ऐसे में फैंस कर रहे हैं, फैंस कह रहे हैं कि ट्रिपल एच को Jon Moxley को साइन कर लेना चाहिए। यहां दोस्तों Jon Moxley एक लंबी डील में एईडब्ल्यू के साथ साइन तो है, लेकिन यहां फैंस की बस यही गुहार है कि एईडब्ल्यू जो है उन्हें बैड ट्रीट कर रही है। डीन एम्ब्रोस दोस्तों अगर WWE के अंदर होते तो उनके साथ ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। हालांकि दोस्तों एक टाइम पर उनकी बैड बुकिंग हुई थी, लेकिन वो विंस मैकमैहन का टाइम था, तो फैंस दोस्तों डिमांड कर रहे हैं Jon Moxley के रिटर्न की। अब ये होता है या फिर नहीं ये तो समय बताएगा, लेकिन हाँ जब से न्यूज ब्रोक हुई है कि कोई फॉर्मर WWE चैंपियन आने वाला है WWE के अंदर वापस डे वन पर, फैंस दोस्तों यहाँ एक तरह की अजम्पशन लगा रहे हैं कि डीन एम्ब्रोज हो सकते हैं। तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये डीन एम्ब्रोज नहीं होने वाले, लेकिन हाँ आप डीन एम्ब्रोज को एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आगे आने वाले कुछ एक सालों में वो रिटर्न जरूर करेंगे। आज की वीडियो दोस्तों काफी इंफॉर्मेटिव रहने वाली है और ऐसी दोस्तों अपडेट्स रहेगी इसके अंदर। बट उससे पहले आप सब लोगों का धन्यवाद जिस तरीके का आपका सपोर्ट रहता है, चाहे बुरा टाइम हो चाहे अच्छा टाइम हो, आप में से कई लोग मेरा हमेशा से सपोर्ट किए हैं। और सिंस आज लास्ट डे है दोस्तों 2023 का, आप सब लोगों का मैं शुक्रगुजार हूं, आप सब लोगों का thank you है, बहुत बहुत धन्यवाद। बात कर ली जाए दोस्तों आज की अपनी सेकंड न्यूज की। सेकंड न्यूज दोस्तों काफी ह्यूज है जो कि हमारी जुड़ी हुई है ए जे ली से। तो गाइज ए जे ली के ऊपर इससे पहले कोई भी सॉलिड अपडेट नहीं आ रहा था, लेकिन गाइज आज ऐसा अपडेट आया कि मैं तो खुश हो ही गया हूं, मैं आपको भी खुश कर दूंगा। एजे ली ने दोस्तों दो बड़ी चीजें की है जो कि आपको बतानी जरूरी है। सबसे पहली थिंग दोस्तों उन्होंने क्या की कि स्टोरी डाली, जिसके अंदर दोस्तों क्या चीज लिखी है, hello darkness my old friend, जिसके अंदर दोस्तों गियर में दिख रही है। आप अगर शूज को देखेंगे कोई आम शूज नहीं है, एजे ली के दोस्तों रेसलिंग गियर वाले शू है और यहाँ दोस्तों कहीं ना कहीं टीज कर रही है कि वो रिटर्न कर सकती है। प्लस दोस्तों जो दूसरी बड़ी थिंग की है वो ये कि वो ट्रेन करना शुरू कर चुकी है। जी हाँ दोस्तों, एक वीडियो काफी ज्यादा वायरल हुई सोशल मीडिया पे और आज के आज दोस्तों वायरल हो रही है ट्विटर जैसे प्लेटफॉर्म पर दोस्तों वो सी एम पंक के साथ एक रिंग में दोस्तों तैयारी करते हुए नजर आ रही है। भला एजे ली जो कि अब एक ऑथर बन चुकी है, जो कि बुक पब्लिश कर रही है, उसे रेसल करने की क्या जरूरत है? भला एक स्त्री को अपना पति धर्म निभाने के बजाय उसी पति के साथ दो दो हाथ करने की क्या जरूरत है? बात सिंपल सी है, रॉयल रंबल करीब है एंड मे भी दोस्तों ट्रिपल एच चाहते हैं कि एजे ली वहां अपीयरेंस दे, वहां एक शॉक क्रिएट करे। वेल, अगर ऐसा होता है तो ये गाइज बिगेस्ट रिटर्न होगा, क्योंकि गाइज अगर देखूं तो एजे ली का भी दोस्तों कुछ कुछ वैसा ही है सीएम पंक जैसा। सीएम पंक छोड़ के गए थे तो वो भी कुछ टाइम बाद छोड़ के चल गई थी। तो देखेंगे दोस्तों रॉयल रंबल में होता है रिटर्न या फिर नहीं। बात कर ली जाए दोस्तों इससे अगली न्यूज की, तो इससे अगली न्यूज आज की हमारे जुड़े हुए जुड़े दोस्तों एक ऐसे बंदे से जो कि निकाले जा चुके हैं। तो गाइस हाल फिलहाल में दोस्तों एक बंदा जो है निकाला जा चुका है, इसने स्वयं डब्ल्यू को छोड़ा है या फिर डब्ल्यू ने इसे निकाला है, इस पर तो कोई अपडेट नहीं है, लेकिन हाँ केविन डन जो है वो डब्ल्यू के साथ ओवर हो चुके हैं। अब आप पूछेंगे गौरव भाई केविन डन कौन था? केविन डन दोस्तों विंस मैकमैहन का दायां हाथ था, विंस मैकमैहन के साथ रहता था और विंस मैकमैहन के कुकर्मों में इसका हाथ रहता है। यानी कि दोस्तों अगर किसी सुपरस्टार को लोग पुश देना चाह रहे हैं तो उसे उल्टा पुश दे दिया, केविन डन का फैसला। बुरे बुरे चीजों में दोस्तों, बुरे बुरे फैसलों में दोस्तों केविन डन का हाथ आगे रहता था विंस मैकमैहन के साथ में, और काफी बैड बुकिंग के लिए इन्हें जाना भी जाता है। और हाल फिलहाल में दोस्तों इन्हें डब्ल्यू डब्ल्यू वाला ने टाटा बाय बाय कह दिया है। इन्होंने दोस्तों स्वयं से शायद से छोड़ा है अपना पद, और गाइज तीन डिकेड से ज्यादा डब्ल्यू के साथ बाउंड थे। और इसका मतलब ये भी है कि अब ट्रिपल एच दोस्तों और भी ज्यादा फ्री हो चुके हैं और और भी ज्यादा धांसू दोस्तों बुकिंग करने वाले हैं स्टार्स की। तो गाइज हमारे लिए तो अच्छी न्यूज ही है। बात कर ली जाए दोस्तों इससे अगली न्यूज की, इससे अगली न्यूज जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़ी हुई है दोस्तों हमारे अपने केविन ओवन से। तो काफी ह्यूज अपडेट है गाइस, काफी ह्यूज अपडेट है, काफी इंफॉर्मेटिव है। और दरअसल दोस्तों बताया जा रहा है केविन ओवंस जो है जल्द मंडे नाइट रॉ का ही पार्ट होंगे। तो इस समय अपने भाई से बिछड़कर दोस्तों ओवंस जो है स्मैकडाउन में विचरण कर रहे हैं, जहां दोस्तों उनकी बिल्कुल बिल्कुल भी वैल्यू नहीं है। सीधे सीधे कहूँ तो हाँ मैं मानता हूं कि टूर्नामेंट में अच्छा करे, टूर्नामेंट में जीत भी सकते हैं, लेकिन गाइज लोगन पॉल जैसे सुपरस्टार को फेस करना कहीं ना कहीं केविन ओवंस जैसे स्किल्ड सुपरस्टार के लिए बेइज्जती ही है। और ऐसे में दोस्तों टाइटल वो जीतेंगे कि नहीं ये कोई नहीं जानता, लेकिन हाँ बताया जा रहा है कि जल्द वो अपने भाई यानी कि सेमी ज़ेन से रियूनाइट करेंगे, क्योंकि द अपडेट इज रॉ में दोस्तों वापस जाने वाले हैं। तो बताया जा रहा है केविन ओवंस जो है रॉ आफ्टर मेनिया जो है हंड्रेड परसेंट कंफर्म्ड है, और ऐसा नहीं है कि वहां अपीयरेंस देंगे, बताया जा रहा है कि वो ड्राफ्ट होने वाले हैं। तो ओवंस दोस्तों बैक होने वाले हैं रॉ के अंदर, और मेरे हिसाब से दोस्तों सेमी के साथ फिर से उनकी जोड़ी हम लोगों को देखने को मिलेगी। बात करी जाए दोस्तों इससे अगली न्यूज की, इससे अगली न्यूज जो आज की हमारी जुड़ी है वो जुड़ी हुई है दोस्तों हमारे अपने डब्ल्यू डब्ल्यू के मेगा प्लान से। तो डब्ल्यू वाले दोस्तों शायद से एक और कंपनी के साथ डील करने वाले हैं। मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं एजेपीडब्ल्यू के साथ उनकी डील हुई है, जिसके अंतर्गत दोस्तों एक सुपरस्टार यहां से वहां जाएगा और वहां से एक आएगा यहां, लेकिन स्टारडम के साथ भी यही चीज हो सकती है। तो एक और कंपनी है स्टारडम और इंडी सर्किट की जो एक कंपनी है, इसके अंदर दोस्तों जो डब्ल्यू डब्ल्यू वाले काफी इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। मैं बताया जा रहा है कि जल्द वो उनके साथ भी वर्क करने वाले हैं। तो बहुत सारे दोस्तों आपको स्टार्स जो कि आउटसाइड ऑफ कंपनी रेसल करते हैं, हमारी डब्ल्यू में देखने को मिलेंगे इन फ्यूचर, विच मींस कहीं ना कहीं दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू वाले कोलैब करने वाले हैं बहुत सारी कंपनीज के साथ साल 2024 में। तो forbidden door is officially open. बात कर ली जाए दोस्तों इस अगली न्यूज की, तो गाइज डोर ओपन तो हुआ है, लेकिन एक बंदे के लिए ये गाइज बंद भी होने वाला है। लेकिन गाइज ये बंद होगा तब जब वो बंदा एंटर कर जाएगा। अंद्रादे सियन अलमस के ऊपर मेगा अपडेट आई है गाइज और काफी अच्छी अपडेट है। बताया जा रहा है कि अंद्रादे जो है वो गाइज एईडब्ल्यू के साथ खत्म हो चुके हैं, मींस उनका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो खत्म हो चुका है। और गाइज आज उनका आखिरी मैच था। इंटरेस्टिंगली ये जो मैच था रूसेफ यानी कि मीरो के खिलाफ था, और उसके अंदर दोस्तों वो हार गए हैं thanks to लाना। लेकिन गाइस बात ये नहीं है, बात ये है कि अंद्रादे सियन अलमस जो है शायद से डब्ल्यू बाउंड हो चुके हैं, और इतना ही नहीं इतनी जल्दी बाउंड हुए कि गाइस हो सकता है कि डे वन पर अंद्रादे आ जाए। जी हाँ, शायद से उनका 90 डे नॉन कंप्लीट जो क्लॉज रहता है वो नहीं है, नॉन कंप्लीट क्लॉज में दोस्तों वो नहीं है, विच मींस दोस्तों हो सकता है कि हम लोगों को वो चीज देखने को मिले जो कि गाइस हमने पहले नहीं देखी है, यानी कि एक स्टार एक हफ्ते में दो अलग-अलग कंपनीज के अंदर। अभी एईडब्ल्यू के अंदर देखे हैं डे वन क्लोज है और कुछ ही दिन बाकी है दोस्तों रॉ को होने में, तो गाइस रॉ में भी दिखाई दे सकते हैं डे वन एडिशन की। तो गाइस अंद्रादे सियन अलमास लौटने वाले और इवन दोस्तों इस पर जेलिना वेगा ने भी स्टोरी पुट की, आप देख सकते हैं। तो चीजें काफी मजेदार हो रही है दोस्तों रेसलिंग इंडस्ट्री में। बात कर ली जाए दोस्तों इस अगली न्यूज की, तो गाइस इससे अगली न्यूज जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़ी हुई है दोस्तों हमारे अपने डब्ल्यू डब्ल्यू ई के हल्क होगन से। तो गाइस लेटेस्ट रिपोर्ट्स की माने guys Hulk Hogan the Hulk mania दोस्तों लौट सकता है। तो गाइस हल्क का रिटर्न हो सकता है डे वन पर। Day one edition of Raw Triple H काफी ह्यूज बनाना चाहते हैं। ऐसे में दोस्तों इससे पहले ट्रिपल एच ने यह चीज भी कंफर्म कर दी है कि वहां होने वाला एक फॉर्मर डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियन। तो क्या ये हल्क है या फिर हल्क होगन एडिशनल है, ये तो मैं नहीं बता सकता हूं, लेकिन हाँ यहां एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि होगन भी उस रॉ का पार्ट हो सकते हैं। तो गाइस बहुत सारे लेजेंड्स, बहुत सारे रिटर्न्स जो है होने वाले हैं इस अपकमिंग मंडे नाइट रॉ में, और डे वन एडिशन काफी ह्यूज रहेगा मंडे नाइट रॉ का। मैं तो काफी ज्यादा एक्साइटेड हूं। And what you gonna do, ये आपसे सवाल है। बात कर ली जाए दोस्तों आज की अपनी मेन खबर की, तो गाइस मेन खबर जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़ी हुई है दोस्तों solo Sikoa versus Roman Reigns से। सोलो सिकोआ करने वाले हैं ट्राइबल चीफ का तख्ता पलट। इससे पहले दोस्तों कई बारी मैंने ये अपडेट आप लोगों को दी, कई बारी दोस्तों ये स्पेकुलेशन थी, कई बारी रूमर्स थे, लेकिन अब पुख्ता अपडेट आ चुकी है। एक पिच दोस्तों यहां सेटल की गई है डब्ल्यू के अंदर दोस्तों, बैक स्टेज इसे डिस्कस किया गया है और इसके अंतर्गत क्या बताया जा रहा है कि सोलो सिकोआ वो व्यक्ति हो सकते हैं जो कि रोमन रेंस का तख्ता पलट करे। गाइस यहां बताया जा रहा है कि इस टाइम सोलो सिकोआ के ऊपर जो ट्रिपल एच है काफी ज्यादा मेहरबान है और काफी ज्यादा खुश भी है। यहां दोस्तों सोलो सिकोआ जो है काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहे हैं और एक अपडेट ये भी थी कि सोलो सिकोआ का एक नया पाथ जो है 2024 में स्टार्ट होगा। लेकिन इस बीच दोस्तों प्रो रेसलिंग स्कूप्स की काफी तगड़ी अपडेट आई है। बताया जा रहा है दोस्तों कि बैक स्टेज इन दोनों के मैच को लेकर काफी हैवी टॉक हो रहा है।
और ये चीज दोस्तों दो हफ्तों से लगातार कंटिन्यू है। इवन दोस्तों जो हायर अप्स है वो एक आइडिया लेकर आए हैं और इस आइडिया के अंतर्गत solo sikoa वो व्यक्ति रहेंगे जो कि roman rens को हराएंगे, उनसे उनकी चैंपियनशिप छीनेंगे। इसके साथ दोस्तों बड़ी दो चीजें होगी। सबसे पहली थिंग तो ये कि roman rens जो कि काफी टाइम तक चैंपियन है उनका टाइटल रेन खत्म होगा। प्लस दोस्तों एक नया टाइटल रेन स्टार्ट होगा जो कि solo sikoa का रहेगा। solo sikoa दोस्तों ट्राइबल आया बन चुके हैं और ऐसे में तो अगर वो roman rens को हरा देते हैं तो वो क्या होंगे, ऑब्वियसली वो नए ट्राइबल चीफ होंगे। तो इसको दोस्तों काफी डिस्कस किया जा रहा है। दो हफ्तों से दोस्तों इस स्टोरी लाइन के ऊपर बातचीत हो रही है, तो मेरे हिसाब से दोस्तों जल्दी अप्लाई होते हुए नजर आ सकती है और 2024 में जो सोलो है एक टॉप स्टार होने वाले। वीडियो आज कितनी थी तो गाइस वीडियो टॉप की लगी है तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करना मत भूलिएगा। प्लस आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। वेल दोस्तों आज तक के लिए इतना ही, धन्यवाद, शब खैर।